हलो फ्रैंड्स कैसे हैं ? आप सब में उम्मीर करता हूँ , आप सब बहुत अच्छे से होंगे मैं सुमि शर्मत के बहुत स्वागत करता हूँ जोसे आप भी में लडैप Care लेटॉप ऐड़ेका से कोई live streaming करते हो YouTube पे live streaming करते हैं , Facebook पे live streaming कश़े हो तो दोस्तो हमारे साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आती है कि हमारे वीडियो की quality अच्छी नहीं होती है क्योंकि जो laptop में inbuilt camera होता है inbuilt web camera होता है उसकी quality काफी poor होती है इसलिए हमारे वीडियो क्वालिटी भी काफी down हो जाती है तो इस problem को दूर करने के लिए हमें जबरत होती है external wave cam की तो ऐसा ही एक external wave cam मैंने मंगाया है amazon.in से जैसे कि आप देख रहा हो मेरे हाथ में इसकी आज हम unboxing करेंगे ये है logitech का wave cam तो आईए करते हैं इसकी unboxing और देखते हैं कैसे हम इसका setup कर सकते हैं क्या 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 इसके features हैं यह मैंने मंगाया है amazon.in से अगर आप भी इसे purchase करना चाहते हो तो इसका link मैं discussion में दे दूँगा आप बहां से जाकर इसे purchase कर सकते हो अब इसे open करके देख लेते हैं फटा-फट यह हो गया है open यह है इसका bill इसको हटा देते हैं इस box को इसकी packing भी हटा देते हैं अब आप देखिए यह box इसके अंदर निकला है यहाँ पर लिखा हुआ है C310 और यह आप देख सकते हैं logitech का logo और नीचे लिखा हुआ है full hd video calls यानि इसकी जो quality है वो hd quality मिलेगी 720 पिक्सल और यह है c310 hd webcam साइड में लिखा हुआ है 720 पिक्सल 30 fps पर इसकी recording होता रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो आप लाइब कॉलिंग भी कर सकते हो लाइब वीडियो कॉल भी कर सकते हो यहाँ पर इसका कोई details दी हुई है और बाकी जैसे वीडियो कॉल का लिखा हुआ है यहाँ पर आप एजड है noise reduction inbuilt है noise reduction के लिए inbuilt इसमें फीचर दिया हुआ है इसकी जो voice recording है उसके लिए अब इस बॉक्स को हम open करके देखते हैं क्या निकलता है कैसा निकलता है इसके अंदर वाओ यह है इसका HD camera काफी अच्छा लग रहा है देखने में और बाकी तो यूज़ करने के बाद ही पता लगेगा कैसी quality है लेकिन Logitech है Logitech का एक brand value है काफी अच्छे product होते है Logitech के इसे भी हटा देते हैं पैकिंग को इसकी और open कर लेते हैं इसको जल्दी से और इसके अंदर एक यह निकला है यूजर manual है यह instruction guide है यह instruction guide है इसमें बताए गया कैसे हमें इसे install करना है और इसके साथ एक यह भी manually है यह भी इसको भी अलग कर देते हैं यह है हमारा main camera यह सिंपल सा camera अब आप देखो सिलीक है देखने में काफी अच्छा लग रहा है और यह है इसका lens यह lens है इसका और साइड में आप देख रहे हो यह है microphone इसका microphone है और यह है Logitech का logo अब पीछे की साइड में मिलता है यहां पर बाइर इस वाइर में आपको यह USB connector है आप अप इसने laptop या desktop बर आप connect कर सकते हैं उसे connect करेंगे तो power भी इसी से मिलेगी इसको और इसी के अंदर audio cable भी इसी के अंदर है video cable भी इसी के अंदर है एक ही connector से सारे काम इसके हो जाएंगे और पीछे की साइड में यह आप देख रहे हो यह clip है इस clip की help से आप इसे mount कर सकते हो यह इसका clip है इसको open करके आपको simply इसके ऊपर अपने desktop या monitor के ऊपर इसको attach कर देना है बस अराम से ऐसे ही attach हो जाएगा इस तरह से attach हो जाएगा उसके बाद इसकी जो केवल USB connector है यह हमें USB port में अपने जो USB port है हमाई desktop या laptop का उसमें connect कर देना है simply installation काफी easy है इसकी इसमें मैं लगा देता हूँ इसको USB port पर इसे हम लगा देते हैं इसके बाद जैसी आप इसे connect करेंगे इसका जो software है driver software है अपने आप ही install हो जाएगा यह आप देखिए यहाँ पर यह install हो रहा है यह गोल गोल घूम रहा है अभी कुछी second में install हो जाएगा उसके बाद हमारे पास एक message आ जाएगा जैसी message आ चुका है Welcome to the Logitech update wizard अगर update होगा कोई तो हो जाएगा तो इसके लिए हम कर देते next next पर click करेंगे और यह check कर रहा है updates के लिए अगर कोई updates होंगे तो यह update हो जाएगा इस पर आ रहा है no update is available at this time कोई update अभी नहीं है तो इसलिए finish पर click कर देते हैं finish पर click करेंगे तो हमारा camera activate हो जाएग यह देखिए आप बिल्कुल clear quality आ रही है high definition quality आ रही है क्योंकि light अभी थोड़ी सी low है फिर भी आप देख सकते हो quality clear है जैसी यह activate होगा तो यह green color की LED power LED glow करने लगेगी it means हमारा camera activate है देख सकते हो आप clear आ रहा है बिल्कुल वीडियो quality काफी अच्छी है इसकी और बागी दोस्तों मैं इसे check तरके फिर आपको बताऊँ है इसका review तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा अलगा हमें comment box में comment करके ज़रूर बताएं thanks for watching please subscribe like share and press bell icon button thank you